ये बात बिल्कुल सही है कि ऐसा अंदाज़ा दूर दूर तक किसी को नहीं था। स्पेनिश फ्लू सौ साल पहले आया था। सौ साल बाद जिस तरह की मेडिकेटेड दुनिया में हम रहते हैं, हमें ये बिल्कुल भरोसा था कि कोई फ्लू या कोई बीमारी आएगी उसका सामना हम यूँ चुटकियों बजा चुटकियों में कर लेंगे। लेकिन कोरोना का सामना तो दुनिया के वे देश नहीं कर पाए जो आर्थिक रूप से और मेडिकल के क्षेत्र में यानी चिकित्सा के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा उन्नत और विकसित हैं। अमेरिका और Italy, Spain, Great Britain, Germany, ये वो देश हैं जो आज हमसे या कह सकते हैं कि दुनिया के तमाम देशों से बहुत आगे खड़े हैं। तुलना की जाती है तो कहा जाता है कि हिंदुस्तान से कम से कम 50 साल आगे है ब्रिटेन और कम से कम 70-80 साल आगे है अमेरिका। हालांकि सबसे ज़्यादा दुर्दशा इन्हीं देशों को झेलनी पड़ी है। लेकिन ऐसे में हिंदुस्तान ने जिस तरीके से संपूर्ण लॉकडाउन को लागू किया, लेकिन विपक्ष ने शुरुआत में सवाल उठाया था कि दो तीन दिन का समय देना चाहिए था, इसकी प्रॉपर घोषणा करनी चाहिए थी, आनन फानन में संपूर्ण लॉकडाउन को लागू कर दिया गया। सुधांशु जी, आपको नहीं लगता है कि अगर एवैक्यूएशन के लिए दो चार दिन का वक्त दिया गया होता तो जो मंजर आज हमारे सामने है असंगठित क्षेत्र के प्रवासी मजदूरों को लेकर के, शायद वो स्थिति नहीं होती, स्थिति बेहतर होती।
उपेंद्र जी, मैं बड़ी विनम्रता से आपसे कहना चाहूँगा कि उस मंजर की कल्पना करिए कि कहा जाता कि दो दिन के अंदर आप लोग इंतजाम कर लीजिए, दो दिन बाद बंद होने वाला है।
जी। जी।
आपने देखा एक अफवाह उड़ी थी तो दो लाख लोग आनंद विहार रेलवे स्टेशन पर पहुंच गए थे।
बिल्कुल।
दो दिन दिया जाता समय तो क्या देश भर में मंजर होता अव्यवस्था का, उसकी कल्पना करिए। बहुत बार इसका डिबेट हुआ, बहुत ऐसा नहीं है कि लोगों ने ये सारे विकल्प सोचे नहीं। फौरन क्या होता, दो दिन बाद, दो दिन में जितना भी खाद्य पदार्थ का सामान था ये था, सबकी होल्डिंग हो जाती। पता नहीं क्या क्या चीजें उस हफड़ा दफड़ी में, उस पैनिक की सिचुएशन में होता, वो नहीं होना चाहिए था। बहुत सोच समझ के ये फैसले हुए हैं। तो ये ना सोचे कि इन विकल्पों के बारे में सोचा नहीं गया या इन विकल्पों को तो, तो नहीं तो, तोला नहीं गया, इन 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 विकल्पों को तोला गया, लेकिन।
विचार नहीं हुआ होगा। बिल्कुल तोला जरूर गया होगा, क्योंकि प्रधानमंत्री जब किसी मुद्दे पर डिस्कशन करते हैं तो उनकी उनकी ये आदत में शुमार है कि बहुत गहराई तक जाते हैं और बहुत निटी ग्रिटी माइक्रो लेवल पर डिस्कशन करते हैं और बहुत ध्यान से बातों को सुनते और समझते हैं। जो लोग उनसे निजी तौर पर मिले हैं वो भी इस बात को जानते हैं कि बहुत गहराई से, बहुत शांत चित्त से बात सुनते हैं।